सुनते रहेंगे क्या क्या।
गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास हम पढ़ रहे थे चैप्टर 13 मैग्नेटिक फील्ड, जिसमें हमने बेसिकली मैग्नेटिक फील्ड होती क्या उसके बारे में हमने पढ़ लिया था। आज का हमारा है राइट hand thumb rule, यानी कि दाहिने हाथ अंगूठे का नियम। ये क्या होता है? तो अगर मान इसमें क्या है कि अगर हमें हमारा कोई मैग्नेटिक फील्ड है वो करंट के साथ किस तरीके से उसकी डायरेक्शन क्या होगी, इसके जानने के लिए हम यूज़ करते हैं राइट hand thumb, यानी कि दाहिने हाथ के नियम को हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हमें क्या पता है कि अगर विद्युत बह रही है किसी चीज़ में से तो जो उसका वो चुंबकीय जो क्षेत्र है उसकी दिशा क्या होगी। तो इसमें क्या होता है कि बेसिकली जो हमारा राइट hand thumb rule है उसमें मान लेते हैं कि हमारे हमने किसी चीज़ को पकड़ा हो, यानी कि कोई कोई ऐसी चीज़ मान लो यहाँ पर कोई तार है जिसमें से क्या हो रहा है, करंट जा रहा है, यानी कि करंट विद्युत जो है प्रवाहित हो रही है। तो उसमें क्या होता है कि जो हमारा अंगूठा है, जो थंब है, वो तो हमारी करंट की डायरेक्शन को बताता है, यानी कि विद्युत की दिशा को, और जो हमारी उंगलियां है जो उसको लिपेटी हुई है वो क्या बताती है हमारी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है उसको बताती है। देखिए किस तरीके से, मान लीजिए मेरे हाथ में ये क्या है, एक करंट है, वायर है जिसमें से करंट प्रवाहित हो रहा है, तो मैंने इसको ऐसे पकड़ा, ठीक है। तो ये जो हमारा, अब ये देखिए, ये, ये जो मेरा अंगूठा है ये बताएगा करंट की दिशा को, यानी कि विद्युत जो हमारे इस डायरेक्शन में बह रही है, और जो हमारी मैग-, ये जो उंगलियां मेरी रैप हो रखी है, यानी कि जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड है वो कैसे बह रही है इसमें, यानी कि एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि जो चुंबक है और जो करंट है उन दोनों में किसका होता है, 90 डिग्री का एंगल होता है, यानी कि दोनों एक दूसरे के क्या होती है, परपेंडिकुलर होते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से आप अपने राइट हैंड को लीजिए, उसमें किसी पेन को पकड़िए और कुछ इस तरीके से ऐसे रैप कर लीजिए, ठीक है। तो अंगूठा आपके विद्युत को बताएगा करंट को, और जो उंगलियां रैप है ये बताएंगी मैग्नेटिक फील्ड को, ठीक है। तो ये देखिए अब हमारा इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या है कि ये क्वेश्चन आपका, इससे आपको समझ आया। देखो, एक current through horizontal power lines flow in east to west direction, यानी कि विद्युत जो है किसी जो हॉरिजॉन्टल पावर लाइन में है उसमें कहाँ से बह रही है, पूर्व से पश्चिम की ओर बह रही है। What is the direction of magnetic field, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी अगर ये पॉइंट डायरेक्टली बिलो इट, यानी कि वो उसके नीचे की तरफ संकेत कर रही है या फिर उसके ऊपर की तरफ संकेत कर रही है। तो देखिए इसमें करंट हमारा बह रहा है इस पूर्व से पश्चिम की दिशा में, राइट hand thumb को आप रूल को यूज़ कीजिए, तो we get the magnetic field turn clockwise in a plane perpendicular to the wire when viewed from east and the anti clockwise when viewed from the west. यानी कि उसने क्या कहा है कि अगर हम ईस्ट से देखें तो कैसी होगी, मान लो ये ईस्ट ये डायरेक्शन है आपकी, मान लो देखिए कुछ इस तरीके से होता है, ये है आपका नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, ठीक है, ये मेरा ईस्ट है, तो करंट कैसे बह रहा है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रहा है, ठीक है, मेरा ये करंट है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जब बह रहा है तो मेरी डायरेक्शन क्या हुई, इस तरीके से, ठीक है, करंट यूँ बह गया, ये मेरी जब करंट ऐसे घूम रहा है तो घड़ी हमारी कैसे घूम रही है, क्लॉकवाइज। देखिए ये कैसे क्लॉकवाइज, घड़ी भी हमारी कैसे घूमती है, अगर आप ये घड़ी बना लीजिए तो हमारी ये twelve, one two three four five six, तो घड़ी हमारी ऐसे चलती है, ठीक है। तो ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में देखो, अब इस घड़ी के हिसाब से देखिए तो ये देखिए, ठीक है, कैसे जा रहा है, क्लॉकवाइज, ईस्ट से वेस्ट। उसके बाद क्या कहा है, पॉइंट डायरेक्टली अबव इट, यानी कि अब क्या जैसे जा रहा है वो ऊपर, यानी कि उल्टा बह रहा है पश्चिम से पूरब की तरफ। अब पश्चिम से पूरब की तरफ बह रहा है, ये तो मेरा उत्तर से ही था, तो पश्चिम से पूरब ये हमारा क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि अब हम मेरा करंट कैसे बहेगा, ऐसे बहेगा, तो यानी कि वो एंटी क्लॉकवाइज हो गया, यानी कि दूसरी तरफ से बहेगा। तो ये आपका आंसर हो गया। तो अगर आपको राइट hand thumb rule की प्रैक्टिस कीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि करंट किस तरीके से बहेगा, ये हमारा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए क्या है, magnetic field due to current through a circular loop, यानी कि एक लूप है, सर्कुलर कैसे गोल लूप है, उसमें करंट बह रहा है, मैग्नेटिक फील्ड उसमें बतानी है। तो देखिए, we have so far observe that pattern of magnetic field line produce around current carrying. अब तक हमने देख लिया है कि अगर स्ट्रेट करंट स्ट्रेट वायर है तो उसमें करंट कैसे फ्लो करा है, जो मैंने आपको बताया था राइट hand thumb rule को हमने यूज़ किया है। तो अब देखिए, मान लो अब हमारी जो वायर है वो बेंट हो जाए, यानी कि एक लूप बन जाए, कुछ कैसे, कुछ इस तरीके से। अब लूप की फॉर्मेशन होगी। अभी तो हम, अभी तक तो हमारी वायर ऐसे बह रही थी, अब मैंने इसको सर्कुलर कर दिया, मान लो ऐसे लूप में बना दिया, तो हमारा करंट किस तरीके से बहेगा। तो अब इसके बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए अब हमें पता है जो मैग्नेटिक फील्ड होती है current carrying straight wire depend inversely proportion, जो करंट वायर जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शन किसके होता है, डिस्टेंस के, यानी कि डी के कहते हैं, जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा उतना करंट हमारा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो क्या है, similarly at every point of current carrying circular loop the concentric circles representing magnetic field around it would become larger and larger as we move away from the wire. तो उसने क्या कहा है कि अगर हम कोई करंट में देखें सर्कुलर लूप में कोसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे, कोसेंट्रिक मतलब हाफ सर्कल्स बनने शुरू होंगे जो मैग्नेटिक फील्ड को बताते हैं, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र को बताते हैं। और ये क्या बड़े बड़े होते जाएँगे जैसे ही हम वायर से क्या होते जाएँगे, दूर होते जाएँगे, away from the wire. By the time we reach at the centre of the circular loop, जैसे ही हम सेंटर में पहुँचते हैं सर्कुलर लूप के, the arc of this big circle would be appear straight, और ये कैसा दिखेगा, एक स्ट्रेट लाइन दिखेगा। Every point on wire carrying current could would give rise to magnetic field appearing as straight lines at the center of the loop.
By applying the right hand thumb rule it is easy to check every section of the wire contribute to the magnetic field lines in the same direction within the loop. तो उसने क्या कहा है देखिए, आप इसको इस तरीके से देखिए, ये हमारा डायग्राम में देखिए, ये हमारा क्या है, एक सर्कुलर लूप है जिसमें हमने वायर को कर दिया, इसमें ये हमारा करंट फ्लो हो रहा है। तो वो क्या कहता है कि जैसे जैसे यहाँ पर जो हमारा है मैग्नेटिक फील्ड वो क्या सर्कल में होगी, जैसे जैसे ये हमारे से दूर होती गई, ये हमारा लूप है इससे दूर होती गई, इसके ये सर्कल क्या है बड़े होते चले गए, कोसेंट्रिक होते गए। पहले देखो ये सर्कुलर है, धीरे धीरे हाफ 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 कोसेंट्रिक हो गए, और जैसे ही हम इस वायर के सेंटर में आए तो हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कैसी हो गई, स्ट्रेट हो गई। क्यों? क्योंकि हमारा डिस्टेंस करंट क्या है, डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और मैग्नेटिक फील्ड और करंट क्या है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जितनी दूर होएगा तो मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी उतनी कम हो जाएगी। स्ट्रेट हो गई, लार्जर लार्जर होती गई और यहाँ पर क्या हो गई हमारा स्ट्रेट लाइन हमें मिल गई। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम ना जो आपका वो रूल है राइट hand thumb rule उससे भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे यहाँ पे चेक कर लो, फिर इस पॉइंट पे चेक कर लो, फिर इस पॉइंट पे चेक कर लो। देखो पहले ऐसे घूम रहा था, फिर धीरे धीरे हम वायर में थोड़ी और बड़े वायर आए तो थोड़ा सा हमारा खुल गया, फिर और खुल गया, फिर और खुल गया। जब हम सेंटर में पहुँच गए तो वायर के मान लो ये सर्कुलर था, अभी तो हमारा वायर को इतना पकड़ते हैं, यहाँ पे क्या गया हमारा हाथ क्या हो गया बहुत बड़ा हो गया, तो हमारा हाथ पूरा सर्कल नहीं लेगा, तो क्या हो जाएगा स्ट्रेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हमको मिलेगा। तो इसमें हम बेसिकली राइट हैंड थंब को रूल को यूज़ करेंगे। फिर अभी हमें पता है we know that the magnetic field produce by current carrying wire at a given point depend directly on the current passing. तो इसने क्या कहा है कि जो मैंने जो आप लोगों को बताया है कि जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड है यानी कि चुंबकीय क्षेत्र एम है, वो हमेशा हमारे जो करंट है उसके क्या होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, समानुपाती होता है। यानी कि यानी कि जितना हमारा अगर किसी करंट है वायर में से करंट हमारा बह रहा है तो हमारी मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, यानी कि जितना करंट पास होगा उतनी हमारी क्या बनेगी मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। Therefore if there is a circular coil having in turns the field produced is n times as larger as the produced by a single turn. उसने क्या कहा है कि अगर हम सर्कुलर कोयल की बात करें उसमें मान लो नंबर ऑफ टर्न्स कितने एन है, मान लो एक टर्न है, जैसे ये है वन टू थ्री फोर इस तरीके से एन सर्कुलर टर्न है, तो उसमें फील्ड क्या होगी जो करंट है वो भी कितना आएगा एन टाइम्स होगा, लार्जर होगा क्यों सिंगल टर्न पे, ठीक है, एक टर्न पे एन टाइम्स लार्जर होगा। This is because current in each circular turn has the same direction as the field due to each turn just adds up. ऐसा क्यों होता है क्योंकि जो करंट फ्लो हो रहा है हमारे सर्कुलर टर्न में वो सेम डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, सेम डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, and the field due to each turn done जैसे और जैसी जैसी फील्ड है वो हर एक टर्न पे क्या होती जाएगी हमारी ऐड होती जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बेसिकली बच्चों। इसमें आप अपना राइट hand thumb rule यानी कि दाहिने अंगुष्ठ का जो नियम है उसको ध्यान से पढ़िए, और मैग्नेटिक फील्ड जो है करंट, उसके बाद हमने पढ़ा जो अगर सर्कुलर लूप में चुंबकीय की फ़ील्ड चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होती है, उसमें करंट कैसे प्रवाहित होता है, विद्युत कैसे प्रवाहित होता है, उसके बारे में आप पढ़िए। अगर आप लोगों को इसमें कोई दिक्कत है, कुछ समझ में नहीं आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और बच्चों, ये दोनों क्लास, दोनों सेक्शन मीडियम्स के लिए, हिंदी मीडियम के लिए भी और इंग्लिश मीडियम के लिए भी। ये ज़रूरी नहीं है कि मैंने आपको इंग्लिश की बुक में से दिखाया है तो आपको हिंदी मीडियम वालों को समझ में नहीं आएगा। मैंने हिंदी में इसलिए आपको बार बार बताया है कि ये आप दोनों को समझ में आ जाए। तो आप अपने दाहिने अंगूठे का अंगुष्ठ नियम और सर्कुलर लूप में जो चुंबकीय का प्रभाव है करंट के साथ, उसको ध्यान से पढ़िए। अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे पूछ सकते हैं।